Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग CTET previous year online exam 2023 के हिंदी एवं पेडागॉजी के पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। फ्रेंड्स, जो पेपर हमारा 18 जनवरी 2023 को सेकंड शिफ्ट में हुआ था, उसका हम हिंदी का सेकंड पेपर सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, यदि आपने इससे पहले के पेपर्स को सॉल्व नहीं किया है, वीडियोज़ को नहीं देखा है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर आपको सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, यदि आपने 2021-2022 वाले पेपर्स को भी नहीं देखा है तो उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप उन पेपर्स को भी देख सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर अवश्य कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। हमारे हमें वीडियो को शुरू करने के लिए क्वेश्चंस को पढ़ने के लिए पैराग्राफ को पढ़ना है, तो चलिए पहले पैराग्राफ को पढ़ लेते हैं। तिरुवल्लुवर का जन्म ईसा पूर्व पूर्व प्रथम शताब्दी माना जाता है। इनका जन्म स्थान तमिलनाडु राज्य का मद्रास, आज का चेन्नई शहर और भाषा द्रविड़ कही जाती है। तिरुवल्लुवर के माता-पिता इधर-उधर घूमते रहते थे। उन्होंने जन्म होते ही तिरुवल्लुवर को एक वृक्ष के नीचे छोड़ दिया था। बल्लुव जुलाहा जाति की एक निसंतान दयालु स्त्री ने इन्हें वृक्ष के नीचे पत्तों पर पड़ा पाया तो उठाकर घर ले गई। दोनों पति पत्नी ने बड़े स्नेह और यत्न से इस बालक का पालन पोषण किया। पालन पोषण किया फ्रेंड्स, यहाँ पर थे हम लोग। उनके वल्लभ होने के कारण बालक का नाम वल्लुवर पड़ गया। तिरु तमिल भाषा में आदर सूचक शब्द है, इसका अर्थ है श्री। इस तरह में तिरु तिरुवल्लुवर के नाम से प्रसिद्ध हुआ। कहते हैं कि अपने जन्म की कहानी जानने के पश्चात वे अपने माता पिता से आज्ञा ले तपस्या करने जंगल में चले गए। वहाँ ध्यान, योग तथा तंत्र मंत्र का कठिन अभ्यास किया। फिर सोचा कि लोक सेवा करनी हो तो समाज में ही रहना चाहिए। उन्होंने बासुकी नाम का की विदुषी से विवाह कर लिया और अपने पिता की भांति कपड़ा बुनने का काम करने लगे। पति पत्नी दोनों बड़े संतोषी जीव थे और सदा परोपकार के कार्यों में लगे रहते थे। फ्रेंड्स, ये था हमारा छोटा सा पैराग्राफ। चलिए क्वेश्चंस को करते हैं। क्वेश्चन है हमारा वन, तिरुवल्लुवर तपस्या करने के बाद वापस समाज में क्यों आए? नंबर वन, कपड़ा बुनने के लिए। टू, तमिल भाषा का प्रचार करने के लिए। थ्री, यश कमाने के लिए। फोर, लोगों की सेवा करने के लिए। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, लोगों की सेवा करने के लिए। क्वेश्चन नंबर टू है, तिरुवल्लुवर की पत्नी का क्या नाम था? Number one Vidushi, two Vasuki, three Janaki, four Vandevi. तो इनकी पत्नी का नाम था बासुकी। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, संत तिरुवल्लुवर के नाम में वल्लुव का क्या अर्थ है? नंबर वन जुलाहा, टू बुनाई, थ्री तिलक, फोर श्री। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर वन जुलाहा। संत तिरुवल्लुवर के नाम में वल्लुव का अर्थ है जुलाहा। ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा इसका वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, तिरुवल्लुवर को जन्म के तुरंत बाद कहाँ छोड़ दिया गया था? नंबर वन जंगल में, टू पेड़ के नीचे, थ्री बगीचे में, फोर सड़क पर। तो इन्हें छोड़ दिया गया था पेड़ के नीचे। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, तिरुवल्लुवर ने डैश का कठिन अभ्यास किया। नंबर वन ध्यान योग तांत्रिक विद्या, टू योग तांत्रिक विद्या, थ्री ध्यान तांत्रिक विद्या, फोर तांत्रिक विद्या योग। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर वन ध्यान योग तांत्रिक विद्या का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, गद्यांश के किस अंश से पता चलता है कि संत तिरुवल्लुवर और उनकी पत्नी का स्वभाव एक प्रकृति समान है? नंबर वन अपने माता अपने पिता की भांति कपड़ा बुनने लगे, टू बासुकी नाम की विदुषी से विवाह किया, तीसरा है सदा परोपकार के कार्यों में लगे रहते, चौथा है तपस्या करने जंगल चले गए। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री सदा परोपकार के कार्यों में लगे रहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, जुलाहा दंपति निसंतान और थे। नंबर वन पराक्रमी, टू दयालु, थ्री क्षत्रिय, फोर जुलाहा। तो ये निसंतान जो दंपति थे वो एक आ, कैसे थे? एक निसंतान थे और कैसे थे फ्रेंड्स? एक दयालु थे। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, तमिल भाषा में तिरु का अर्थ है। नंबर वन तिल, टू श्री, फोर तिरुवर, फोर श्रीमती। तो राइट आंसर हो जाएगा option number two Shri. Next है क्वेश्चन नंबर नाइन, परोपकार का संधि विच्छेद है। तो परोपकार का संधि विच्छेद हो जाएगा पर प्लस उपकार। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर होगा। फ्रेंड्स अब हमारा काव्यांश आ गया है तो काव्यांश को पढ़ लेते हैं, फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को करेंगे। ताड़ों पर झूलते पतंग दिन बचपन के, बीत रहे बुआ के विधवा दिन बचपन के। अम्मा की ऐनक पर बरसों की जमी धूल, रखा रामायण पर गुड़हल का एक फूल। दोनों से निकाल कर प्रसाद दिया मंगल का, आंखों से प्यार लगा अब छलका तब छलका। आंचल क्यों बार बार आंखों तक जाता है, आंसू का खुशियों से यह कैसा नाता है। ये छोटा सा काव्यांश है। चलिए क्वेश्चंस को करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, कविता में कवि किन दिनों की याद कर रहा है? नंबर वन बुआ के घर की, टू अम्मा के घर की, थ्री अपने बचपन के, फोर प्रसाद मिलने की। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री अपने बचपन के दिनों की। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, कवि किस दिन अपनी अम्मा के घर पहुंचा है? सोमवार को, मंगलवार को, बुधवार को, बृहस्पतिवार को। तो कवि पहुंचा है मंगलवार को अपनी अम्मा के घर। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, आंचल का बार बार आंखों तक जाना किस ओर संकेत करता है? पहला है आंखों की कमजोर दृष्टि को साफ करने की ओर, दूसरा है आंखों में पड़ी धूल को साफ करने की ओर, तीसरा है आंखों से बहते आंसुओं को छुपाने की ओर, चौथा खुशी के आंसुओं को पोंछने की ओर। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर खुशी के आंसुओं को पोंछने की ओर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, कवि और परिवार के बीच गहरा स्नेह है, यह भाव कविता की किस पंक्ति से पता चलता है? पहला है मंगल का प्रसाद देना, दूसरा रामायण पर रखा गुड़हल का फूल, तीसरा आंखों से प्यार का छलकना, चौथा ऐनक पर धूल जमना। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, आंखों से प्यार का छलकना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, कौन सा शब्द समूह से भिन्न है? ऐनक, रामायण, पतंग या छलका। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, छलका। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, दिन शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग किया जा सकता है? नंबर वन एक, टू इत, थ्री ई, फोर आ। तो इसमें जो प्रयोग किया जा सकता है वो किया जा सकता है फ्रेंड्स, किस चीज़ का प्रयोग किया जा सकता है? पहले का दिन एक। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर हो जाएगा। इसमें एक प्रत्यय एक, एक प्रत्यय का प्रयोग किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन, यानी कि यहाँ से पेडागॉजी के क्वेश्चन शुरू हो गए हैं। भाषा प्रयोग के संदर्भ में लोगों के एक समूह द्वारा साझा किए जा रहे एक समान मानकों को किस रूप में लिया जाना चाहिए? नंबर वन भाषा रजिस्टर, भाषा प्रयुक्ति, टू बाघ समुदाय, थ्री बाघ प्रयुक्ति, फोर भाषा समुदाय। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू बाघ समुदाय। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, एक बालिका पढ़ना सीखने के लिए प्रयासरत है, उसकी अध्यापिका शब्द पहचान जैसी बहुत सी युक्तियों का प्रयोग करके उसकी मदद करती है और कुछ सप्ताह बाद वह पढ़ने लग गई है। बिना सहायता के कर पाना और सहायता मिलने पर कर पाना क्या कहलाता है? नंबर वन निपुणता अधिगम का क्षेत्र, टू सहायता करना, थ्री निकटस्थ विकास का क्षेत्र, फोर भाषार्जन उपकरण। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री निकटस्थ विकास का क्षेत्र। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, चॉम्स्की के अनुसार मानव के मस्तिष्क में मानसिक व्याकरण है जो मानव को भाषा अर्जित करने में सहायता करती है, इसे क्या कहा जाएगा? नंबर वन व्यावहारिक व्याकरण, टू सार्वभौमिक व्याकरण, थ्री मानसिक व्याकरण, फोर छिपी हुई व्याकरण। तो इसे कहा जाएगा सार्वभौमिक व्याकरण। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, राघवी ने जयपुर जाने के लिए अपना आरक्षण करवाना है, इसके लिए वह ट्रेन की समय सारणी पढ़ रही है, इस प्रकार के पठन को क्या कहा जाएगा? नंबर वन सरसरी तौर पर पठन, टू बारीकी से पठन, थ्री गहन विस्तृत पठन, फोर अंशों में पठन। तो इसे कहा जाएगा बारीकी से पठन। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, कक्षा सात की एक अध्यापिका अपने विद्यार्थियों को एक अनुच्छेद लिखने के लिए कहती हैं, लेखन का पहला चरण कौन सा होना चाहिए? नंबर वन प्रारूपण, टू मानस चित्रण, थ्री समीक्षा, फोर संपादन। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू मानस चित्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, भाषा अधिगम का रचनावादी उपागम किसे समुन्नत करता है? नंबर वन अध्यापक केंद्रित उपागम, टू शिक्षार्थी केंद्रित उपागम, थ्री चुप्पी की संस्कृति, फोर कक्षा में शोर। तो यह समुन्नत करता है शिक्षार्थी केंद्रित उपागम को। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, एक अध्यापक कक्षा सिक्स के विद्यार्थियों में के श्रवण कौशलों का आकलन करना चाहती है। निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति श्रवण कौशल के आकलन की सर्वाधिक उपयुक्त विधि मानी होगी? पहला है अध्यापिका एक चित्र दिखाती है और विद्यार्थियों को उसका वर्णन करने के लिए कहती है। दूसरा है अध्यापिका विद्यार्थियों को सुने गए के आधार पर तालिका पूरा करने के लिए कहती है। थर्ड है अध्यापिका विद्यार्थियों को देखे गए मूक अभिनय माइम का वर्णन के लिए कहती है। चौथा अध्यापिका विद्यार्थियों को दी गई पठन सामग्री स्व स्वर पढ़ने के लिए कहती है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू होगा, अध्यापिका विद्यार्थियों को सुने गए के आधार पर तालिका पूरा करने के लिए कहती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, अक्सर यह देखा गया है कि बच्चे दीवारों और कॉपियों पर आड़ी तिरछी रेखाएं गिरम कांटे बनाते हैं, इसे किस रूप में देखा जाना चाहिए? पहला है समय की पूरी बर्बादी और इस अवस्था को निरुत्साहित करना चाहिए। दूसरा है लिखना सीखने का आरंभिक चरण और इस अवस्था को प्रोत्साहित करना चाहिए। तीसरा है स्थूल गत्यात्मक कौशलों के विकास का एक चरण। चौथा है एक बुरी आदत है और बच्चों को ऐसा करने की अनुमति नहीं देनी चाहिए। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू होगा, लिखना सीखने का आरंभिक चरण और इस अवस्था को प्रोत्साहित करना चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, भाषा में ध्वनि की सबसे छोटी अर्थपूर्ण इकाई कौन सी है? नंबर वन रूपग्राम मार्फीम, दूसरा है ध्वनिग्राम स्वनिम, तीसरा है वाक्य रचना, चौथा है अर्थ विज्ञान। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू ध्वनिग्राम या स्वनिम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, भाषा विकास का भाषिक पूर्व चरण कौन सा है? नंबर वन संक्षिप्त वाक, टू स्वयं निर्देशित वाक, थ्री दो शब्दीय वाक, चौथा है कूजन और बबलाना। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर कूजन और बबलाना। भाषा विकास का जो भाषिक पूर्व चरण है वो है कूजन और बबलाना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, वह भाषा अधिगम विधि जिसमें शिक्षार्थियों को अर्थपूर्ण बातचीत में भाग लेने के अवसर दिए जाते हैं और जीवन की वास्तविक स्थितियों का सामना करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है, क्या कहलाती है? नंबर वन संरचनात्मक विधि, टू प्रत्यक्ष विधि, थ्री संप्रेषणात्मक विधि, फोर व्याकरण अनुवाद विधि। तो इसे कहा जाता है संप्रेषणात्मक विधि। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है, एक अध्यापिका ने देखा कि उसके विद्यार्थी अपने लेखन में वर्तनी की गलतियां कर रहे हैं। उनकी इस समस्या के समाधान के लिए अध्यापक को कौन सी शिक्षण युक्ति प्रयुक्त करनी चाहिए? पहला है उच्चारण का अभ्यास, दूसरा है मानस चित्रण, तीसरा है सस्वर पठन, चौथा है श्रुतलेख। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर श्रुतलेख। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक अध्यापिका विद्यालय पूर्व के बच्चों को बड़ी चित्रात्मक पुस्तकें पठन के लिए देती है और फिर उन चित्रों के बारे में बताने के लिए कहती है। यह बच्चों को किस तरह से मदद करता है? पहला है प्रभावशाली संप्रेषक बनने में, दूसरा है उनके स्थूल गत्यात्मक कौशलों के विकास में, तीसरा है उनकी लिखावट में सुधार लाने के लिए, चौथा है इससे वे आत्मविश्वासी और अच्छे लेखक बनेंगे। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, प्रभावी प्रभावशाली संप्रेषक बनने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, एक ऐसी निर्देशात्मक विधि जिसमें दिए जा रहे भाषा निवेश का स्तर विद्यार्थियों के वर्तमान स्तर से कुछ ऊंचा है, क्या कहलाएगा? नंबर वन समग्र भौतिक प्रतिक्रिया, टू बोधगम्य निवेश, थ्री सहारा देना, फोर भाषिक निवेश। तो यह कहलाएगा बोधगम्य निवेश। ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी पठन बोध की युक्ति नहीं है? पहला है अनुमान लगाना, टू सारांशीकरण, थ्री निष्कर्ष निकालना, फोर संपादन। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर संपादन। संपादन जो है वो पठन बोध की युक्ति नहीं है। फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।